हालो दोस्तों स्वागत आपका मारे यूटूब चैल में तो आज हम आपको बताने वाले हैं रेड्मी नाइन पावर की चार्जिंग सप्लाई के बारे में तो सबसे पहले चलते हैं इसके बोट तो बोट कनेक्टर पर यह देखिए इसके कनेक्टर है और यह सप्लाई है हमारी वीवस की सप्लाई है जिसमें 5.2 बोल्ट मिलता है उसके बाद चलते हैं आगे इसका एक पॉइंट दिया हुआ यह आगे उसके बाद चलते हैं यहां से आगे यहां से राइश्टर दिया हुआ है उसके बाद यह कैपिस्टर लगे हुए है फिर यहां से चलते हैं आगे फिर यहां पर यह कैपिस्टर लगे कैपिस्टर के बाद हमारा चार्जिंग आईसी में जाते है इसकी सप्लाई और यह बीपेच पावर की सप्लाई है हमारी यह यहां पे कैपिस्टर दीवाइं कोईल है कोईल के बाद यहां पर दुन के पीइज़र और याझ दाएउड डाइउड दाएवड के वाद हमारा इसी मीजाते चाड़ूड में यहां से जो बोरता है वीचाद की सप्लाइव 4.2 यहां से आउट पूटता यह कैपिस्टल लगे हुए इसके सप्लाई में यह देखिए यह डायोड है उसके बाद चलते हैं आगे यहां पर इसका पॉइंट दिया उसके बाद यहां बैटरी कनेक्टर के प्लेस पॉइंट पर जाते हैं इसकी सप्लाई यह देखिए और यह अमारी थर्मल सप्लाई है यहां से होती हुई यह पॉइंट दिया हुआ है इसका यहां पर दो पॉइंट ने सके उसके बाद चलते हैं आगे तो है मुद्ध यहां यहां से इस रैजिस्टर यह पर कर सकते हैं यहरे स्प्लाई में फ्री Origin यहां से होती हुई यह इसका पॉइंट दिया हुआ है दो उसके बाद चलते हैं आगे इसकी सप्लाई में वेग रेजिस्टर है उसके बाद इसकी भी सप्लाई सिधा हमारा चार्जिंग आईसे में जाती है आप देखते हैं DMDP की सप्लाई यहां से हमारी 13 और 14 नमबर पिन से होती हुई जो उपर से 13 और 14 नमबर पिन है यह हमारी DMDP की सप्लाई है यहां से होती हुई यह दो पॉइंट दिये हुए उसके उसके बाद यहां पर डाय उड़ा है दो यहां से चलते हैं आगे यहां पर यहां पर यह रेइस्टर दिये हैं इसके बाद इसके बाद इसीदा CPU में जाती है इसकी सप्लाई यह देखिए तो दोस्तों यह वीडियो अब आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब पर ना भूले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी वीडियो देखने के लिए जुड़े रहे हैं हमारे चैनल के साथ क्रीदा बंगरे जुड़े पर प्राइब लाइक टीडियो के साथ